Namaskar dosto, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Lycopodium क्लाविनेट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, हमारे शरीर में क्या साइन एंड सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है, किस पोटेंसी में हमें यूज इस मेडिसिन का यूज़ करना है, थर्टी पोटेंसी में, टू हंड्रेड पोटेंसी में, वन एम पोटेंसी में, किस पोटेंसी में इस मेडिसिन का हमें यूज़ करना है और कौन कौन सी ऐसी डिजीज़ें हैं जिसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको Lycopodium के मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें और मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि जैसे ही मेरे जो वीडियो हैं, नए वीडियो जो आने वाले हैं उसकी नोटिफिकेशन और पिछले जो वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और जैसे ही मैं लाइव क्लिनिक चालू करूं तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप मेरी लाइव क्लिनिक को ज्वाइन कर सकें। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे Lycopodium मेडिसिन के बारे में। दोस्तों Lycopodium के एक ऊपर मेरा एक पर्सनली वीडियो है, यदि आप Lycopodium को अच्छी तरह से समझना चाहते हैं, look of the patients, constitutional patients की Lycopodium का पेशेंट किस तरह से दिखता है, यदि आप इसके मेंटल सिम्टम क्या होते हैं, फिजिकल सिम्टम क्या होते हैं, पूरी यदि आप जानकारी चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे देता हूं, आप वहां वीडियो देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डिजीज़ के बारे में, सिम्टम के बारे में कि आपको क्या डिजीज़ है, कौन कौन से आपके साइन एंड सिम्टम यानी आपको लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो आपको मेडिसिन यूज़ करना है, किस पोटेंसी में आपको मेडिसिन यूज़ करना है। तो चलिए दोस्तों बात करेंगे। सबसे पहले नंबर पे आता है Headache. यदि आपको Headache की प्रॉब्लम है तो Headache में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको राइट साइडेड Headache की प्रॉब्लम होती है, शाम के समय चार बजे के समय आपको रात शाम के समय आपको बहुत ज़्यादा Headache होता है, बहुत ज़्यादा सिर दर्द होता है, दर्द ऐसा लगता है कि सिर आपका फट जाएगा, ओनली फॉर शाम के समय चार बजे से लेके पाँच बजे पाँच बजे तक आपको सिर दर्द की प्रॉब्लम होती है तो Headache की मैं यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। माइग्रेन में बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। क्रोनिक केस को ठीक करने के लिए Lycopodium का यूज़ किया जाता है। यदि आपको Headache की प्रॉब्लम है तो आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। 200 पोटेंसी में Headache में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में आपको यूज़ करना है। मैं Lycopodium की यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। आप एक यदि आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा है तो आप एक चम्मच पानी लीजिए, उसमें चार बूंद सीधे डाल लीजिए और आप सिप करके पी लीजिए। इस तरह भी आप इस मेडिसिन का Lycopodium का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों Fever. यदि आपको Fever की प्रॉब्लम है, Fever आपका ठीक नहीं हो रहा है, टाइफाइड Fever की प्रॉब्लम है तो उसमें आप बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा शाम जैसे ही होती है, शाम के चार पाँच बजे जैसे ही बजते हैं और Fever उनका स्टार्ट हो जाता है। Fever धीरे धीरे करके उनका बढ़ता चला जाता है और जैसे ही फिर Fever डाउन होता है, दिन निकलता है, Fever डाउन हो जाता है, दिन भर आप बिल्कुल अच्छे रहते हैं, शाम को फिर Fever बढ़ने लगता है, तो उसमें Fever के केस में Lycopodium का यूज़ किया जाता है। Lycopodium 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह शाम यूज़ करना है, चार बूंद सीधे डायरेक्ट आपको जीभ में यूज़ करना है, सुबह और शाम दो टाइम इस मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। Fever के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद आता है दोस्तों Constipation. यदि आपको Constipation की प्रॉब्लम है, काफ़ी आपने मेडिसिन यूज़ कर ली है, तो Lycopodium उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करना है। कॉन्स्टिपेशंस में 30 पोटेंसी में बहुत ही अच्छा काम करती है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में आपको यूज़ करना है। बहुत सारी आपने मेडिसिन यूज़ कर ली है, फिर आपको कॉन्स्टिपेशंस में आराम नहीं आ रहा है। इसमें क्या लक्षण हमें कॉन्स्टिपेशंस में देखने को मिलते हैं? यदि आपको Constipation की प्रॉब्लम है और तीन चार दिन आपको जाने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं होती, मल आपका बहुत हार्ड होता है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू वन मंथ तक आपकी Constipation की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद यह असर करती है दोस्तों थ्रॉट में। यदि आपको थ्रॉट में इन्फेक्शन बार बार होते रहता है, सर्दी जुकाम आपको बार बार होते रहता है, टॉन्सिल आपके बढ़ जाते हैं, टॉन्सिल की आपको समस्या है, तो Lycopodium उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। आप कुछ ठंडा पानी पीते हैं या गर्म पानी भी पीते हैं Throat information में और आपको टॉन्सिल में सूजन आ जाती है, इन्फेक्शन आपको बार बार होते रहता है, तो Lycopodium उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। Lycopodium टॉन्सिल में आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह शाम यूज़ करना है। आपकी टॉन्सिल लाइटिस की प्रॉब्लम, Throat information की प्रॉब्लम वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद आता है दोस्तों गैस, Acidity, अपच, खट्टी डकार की यदि आपको बार बार प्रॉब्लम होती है तो उसमें आप बहुत ही अच्छा काम करती है। Lycopodium की जो गैस की प्रॉब्लम होती है वह पेट के नीचे साइड बनती है, एब्डोमेन में बनती है और कुछ भी आप खाना खाते हैं वह डाइजेस्ट नहीं हो पाता और थोड़ा सा खाना खाने के बाद आपको ऐसा लगता है कि मेरा पेट फूल गया है, खाना बहुत ज़्यादा मैंने खा लिया है। खाना खा के आप जैसे ही उठते हैं कुछ देर बाद फिर आपको भूख लग जाती है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इस प्रकार के गैस Acidity में आपको लक्षण देखने को मिलेंगे। पेट के नीचे साइड गैस आपको बनेगी, गैस पास होने में आपको प्रॉब्लम होगी और भूख जो है आपकी कम हो जाएगी। इस टाइप के लक्षण यदि आपको देखने को मिल रहे हैं तो गैस Acidity में 200 पोटेंसी में आपको यूज़ करना है, सुबह शाम यूज़ करना है, 15 दिन तक यूज़ करना है, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यह Pneumonia के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। आपने देखा होगा बहुत से बच्चों को, छोटे बच्चों को Pneumonia की प्रॉब्लम हो जाती है, तो Pneumonia के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। लंग्स में यदि बार बार इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। सांस लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है और Fever हमेशा बना रहता है Pneumonia में, बैक्टीरियल इन्फेक्शन बार बार होते रहता है, तो थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है।
सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू पंद्रह दिन तक इस मेडिसिन का आप यूज़ करें, Pneumonia की जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यह अर्टिकेरिया में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको स्किन की प्रॉब्लम है, एक्जिमा की यदि आपको प्रॉब्लम है, अर्टिकेरिया की यदि आपको प्रॉब्लम है, फंगल इन्फेक्शन आपको बार बार होते रहता है, तो रात में शाम के समय आपको बहुत ज़्यादा खुजान होती है, तो Lycopodium उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू आपको वन मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। अर्टिकेरिया की यदि आपको प्रॉब्लम है, एक्जिमा की यदि आपको प्रॉब्लम है, फंगल इन्फेक्शन आपको बार बार परेशान कर रहा है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों यदि आपको मेलाज्मा की प्रॉब्लम हो गई है, छाइयाँ आपके चेहरे पे आ गई है, यहाँ पे यदि आपको छाइयाँ आ गई है, आपका चेहरा पेल पीले कलर का दिखने लगा है, आपने बहुत सारी मेडिसिन यूज़ कर ली है और आपको रिलीफ महसूस बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, Lycopodium आपको यूज़ करनी है, थर्टी पोटेंसी में यूज़ करनी है, सुबह शाम यूज़ करनी है, दिन में तीन बार नहीं, मेलाज्मा के केस में तीन बार यूज़ नहीं किया जाता, सुबह शाम आपको यूज़ करनी है। कंटिन्यू आपको कम से कम वन मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। मेलाज्मा की जो आपकी प्रॉब्लम है, छाइयाँ की जो आपकी प्रॉब्लम है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यदि आपको Urinary Tract infection बार बार होते रहता है, Urinary Tract infection में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको पेशाब बूंद बूंद करके आती है, पेशाब करने में आपको जलन महसूस होती है और उसमें इन्फेक्शन भी आपको बार बार होते रहता है, कुछ दिनों तक ठीक हो जाता है, फिर से आपको इन्फेक्शन हो जाता है, तो Urinary Tract infection में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों यदि आपको स्टोन की प्रॉब्लम है, स्टोन में यहाँ बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है। यदि आपको स्टोन चाहे पाँच एम एम का हो चाहे टेन एम एम का हो, उनको ठीक करने के लिए Lycopodium का यूज़ किया जाता है। यदि आपको रीस्टोन, यदि स्टोन आपका ठीक हो जाता है, फिर से आपको स्टोन की प्रॉब्लम हो जाती है, पथरी की समस्या हो जाती है, तो उसमें Lycopodium यूज़ करना है। आपको Lycopodium वन एम पोटेंसी में यूज़ करना है। रेगुलर तीन दिन तक चार बूंद सीधे डायरेक्ट आपको जीप में लेना है। उसके बाद आपको मेडिसिन पंद्रह दिन तक यूज़ नहीं करनी है। उसके बाद फिर पंद्रह दिन जैसे ही हो जाएंगे, फिर आपको मेडिसिन का रिपीटेशन करना है, फिर मेडिसिन ब्रेक करना है, फिर पंद्रह दिन बाद आपको मेडिसिन का रिपीटेशन करना है। स्टोन के केस में, पथरी के केस में इस तरह से मेडिसिन Lycopodium का यूज़ किया जाता है। आपकी पथरी की जो प्रॉब्लम है, री पथरी यानी कि पथरी पथरी की जो प्रॉब्लम है वह ठीक होने के बाद फिर से आपको पथरी बन जाती है, तो उस केस में Lycopodium बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद आता है दोस्तों मेल्स में इम्पोटेंसी के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम है तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। प्रीमेच्योर एजुकेशन की आपको प्रॉब्लम है तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। Night foll की यदि आपको प्रॉब्लम है तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। स्पेशली इम्पोटेंसी में इसका यूज़ किया जाता है। डॉक्टर हैनीमैन का कहना है कि इम्पोटेंसी का यदि केस है, इम्पोटेंसी यदि किसी पेशेंट्स को है तो Lycopodium सबसे पहले उस पेशेंट्स को मेडिसिन देनी चाहिए। एक स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है, जैसी मैंने आपको बताया था पथरी के केस में इस मेडिसिन का स्टोन की प्रॉब्लम यदि है तो एक स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है। और इसी तरह इम्पोटेंसी के केस में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। डॉक्टर हैनीमैन का यह कहना है इम्पोटेंसी में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि इम्पोटेंसी की आपको प्रॉब्लम है, Night foll की प्रॉब्लम है, प्रीमेच्योर एजुकुलेशन की प्रॉब्लम है, तो इसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। आपको दोस्तों 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह शाम यूज़ करना है, कम से कम आपको वन मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। इंपोटेंसी की ये प्रॉब्लम आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों प्रोस्टेट की प्रॉब्लम में इसका यूज़ किया जाता है। यदि आपको प्रोस्टेट की प्रॉब्लम है, प्रोस्टेट इनलार्जमेंट की यदि आपको प्रॉब्लम है तो मेडिसिन आपको यूज़ करनी है, 200 पोटेंसी में यूज़ करनी है। रेगुलरली कम से कम दो मंथ तक इस मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। प्रोस्टेट में क्या लक्षण हमें देखने को मिलते हैं? पेशाब बूंद बूंद करके होती है, पेशाब आपको बार बार जाना पड़ता है। आपने देखा होगा आजकल जो यह प्रॉब्लम है प्रोस्टेट की न्यू एज में भी हमें देखने को मिल रही है। 25 से 30 साल की उम्र में भी प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है। मास्टरबेशन के कारण यहाँ प्रॉब्लम पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, मास्टरबेशन के कारण यहाँ प्रॉब्लम उनको हो जाती है। और बुजुर्गों में यहाँ तो कॉमन बीमारी है, कम से कम 45 साल से ऊपर पेशेंट्स को प्रोस्टेट की प्रॉब्लम होती ही है। पेशाब बूंद बूंद करके होना, बार बार पेशाब के लिए जाना, पेशाब करने के पेशाब करते समय इंतज़ार करना, थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा पेशाब होना, बार बार Urinary Tract infection होना, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इस तरह के हमको प्रोस्टेट में लक्षण देखने को मिलते हैं। Lycopodium यूज़ करनी है दोस्तों 200 पोटेंसी में कंटिन्यू वन मंथ से टू मंथ तक भी इस मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं। आपकी प्रोस्टेट की जो प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए और मेडिसिन का यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे प्रोस्टेट की प्रॉब्लम है को ठीक करने के लिए। इसके बाद आता है दोस्तों फीमेल्स में। फीमेल्स में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि उनको विजाइनल में इन्फेक्शन हो जाता है, बार बार उनको बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, बहुत सारी मेडिसिन वहाँ यूज़ कर लेती है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। मेंसेस के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। मेंसेस में जो होता है डार्क होता है, अर्ली होता है, जल्दी हो जाता है, कभी कंटिन्यू चलता है, कभी डिस्टर्ब हो जाता है, तो उसमें Lycopodium का यूज़ किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों यहाँ हो गए डिजीज़, साइन एंड सिम्टम। इस तरह की यदि आपको लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो आपको मेडिसिन यूज़ करना है। मैं एक बार फिर से रिपीटेशन कर देता हूँ। पहले नंबर पे आता है दोस्तों Headache. यदि आपको Headache की प्रॉब्लम है, राइट साइडेड Headache प्रॉब्लम है, हाँ मैं आपको इसका कीनोट सिम्टम बता देता हूँ। इसकी जो भी प्रॉब्लम होती है राइट साइडेड होती है। राइट साइडेड में यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही तो आंख बंद करके आप Lycopodium मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। राइट साइडेड मेडिसिन है। शाम के समय एग्रावेशन होता है, चार बजे से लेके शाम के छः बजे तक इसका एग्रावेशन होता है। यदि आपको शाम के समय कोई भी प्रॉब्लम होती है तो Lycopodium का आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों पहले नंबर पे आता है Headache की यदि आपको प्रॉब्लम है तो आपको मेडिसिन यूज़ करनी है। इसके बाद आता है दोस्तों Constipation की यदि आपको प्रॉब्लम है तो आपको मेडिसिन यूज़ करनी है। Acidity की आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आपको मेडिसिन यूज़ करनी है।
यदि आपको Throat information बार बार होता है, टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम है तो आपको मेडिसिन यूज़ करनी है। Fever के केस में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है दोस्तों। Pneumonia के केस में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों स्टोन की यदि आपको प्रॉब्लम है, पथरी की यदि आपको प्रॉब्लम है तो इस मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। यदि आपको गैस Acidity की प्रॉब्लम है, गैस बार बार आपको बनती है तो इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों प्रोस्टेट की प्रॉब्लम। प्रोस्टेट की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए Lycopodium का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों इम्पोटेंसी। इम्पोटेंसी को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है फीमेल्स में, यदि फीमेल्स में वेजाइना में यदि बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो उसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। फीमेल्स में मेंसेस की प्रॉब्लम बार बार हो जाती है तो इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। बच्चों में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, उनको यदि बार बार Fever की प्रॉब्लम होती है तो इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। या डिसीज़े में इस मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। दोस्तों मैंने आपको बताया, या बहुत ही लॉन्ग मेडिसिन है, इसकी मैं जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है। मैंने आपको बताया इस तरह से आपको मेडिसिन यूज़ करनी है इस डिसीज़ों में। पोटेंसी भी मैंने आपको बताया, वन एम पोटेंसी में इम्पोटेंसी के केस में इस मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं। वीकली इस मेडिसिन का यूज़ करना है, चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इस तरह से आप मेडिसिन यूज़ करें। मैंने डिसीज़ आपको बता दिया। डोज लेने का तरीका दोस्तों थर्टी पोटेंसी में किस तरह से आपको यूज़ करनी है, चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में दिन में तीन बार। और मैंने आपको सिम्टम भी बताए हैं, मेडिसिन लेने का भी तरीका बताया, मेडिसिन का रिपीटेशन भी बता दिया है। थर्टी पोटेंसी में दिन में तीन बार यूज़ किया जाता है। टू हंड्रेड पोटेंसी में दिन में एक बार यूज़ किया जाता है। एक्यूट कंडीशन की यदि प्रॉब्लम है तो सुबह शाम भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। वन एम पोटेंसी में यदि आप यूज़ करना चाहते हैं चाहते हैं तो वीकली इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में। इस मेडिसिन का रिपीटेशन भी आप कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों जाते जाते मॉडलिटीज़ की। मॉडलिटीज़ में एग्रावेशन की यदि हम बात करें तो पेशेंट्स बहुत ही चिली होता है, गर्म खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है और उसका जो एग्रावेशन होता है शाम के समय उसको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और जो भी प्रॉब्लम होती है राइट साइड सबसे ज़्यादा इसको प्रॉब्लम होती है। एमुलेशन की यदि बात करें तो दोस्तों रात में उसको एमुलेशन होता है, खुली ठंडी हवा में घूमने में उसको थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है और गर्म पेय पदार्थ उसको बहुत ही पसंद होता है। इस तरह से इसका एग्रावेशन और रेमुलेशन हमें देखने को मिलता है। दोस्तों यह यह लक्षण यदि आपको देखने को मिल रहे हैं, आपको आपको मेडिसिन आप यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों आप वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली मेम्बर्स में शेयर करें ताकि वह इस मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक कर सकें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।